कुंडलनी की सर्वतर्व्याख्या एक ऐसी शक्ति की रूप में की गई है जिसकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती यह सर्वशक्तिमान की अधिश्ठात्री शक्ति है मानव जीवन का दुर लबतम वर्दान है जिसको साद लेने से जन जन मांतर के भाव बंदन तूट जाते ह समस्त विश्व व्यापी संसार में जो अनंत कोटी भ्रमांड है उनकी आत्रा इसी मानव शरी में कराती हुई अंत में जब यह परात्पर पुरुष्ट के वाम भाग में विराजती है तो मनिश्य की चेतना अपने पूर्णतम विकास को प्राप्त करती है अर्थात अपने सुक्ष्म शिराओं की भानती शरी में रहती है ये नाडियां मनुश्य शरीर में लिंग से उपर और नाभी के नीचे के स्थान जिसे मुलाधार भी कहते हैं से निकलकर पूरे शरीर में व्याप्त है इन वहतर हजार नाडियों में भी बहतर नाडियां प्रमुख है ये दस नाडिया प्रदान है जिनके नाम इरा, पिंगला, सुशमना, गांधारी, अस्तिजिवहा, पुशा, यिशस्विनी, अलंबुशा, कुहू और शंखिनी है इन दस नाडियों में भी प्रतम तीन नाडिया इरा, पिंगला और सुशमना विशेश महत्वकी है जो प्रानवा इन तीनों ही नाडियों में प्रानवायू बहती है इसके अतरिक्त बाएं आख में गांधारी, दाहिनी आख में हस्तिजिवहा, दाएं कान में पूशा, बाएं कान में यशस्विनी, मुख में अलंबुशा, लिंग में कुहू और गुदा में शंखिनी स्थित है शरीर के दस द्वारों पर ये दस नाडिया स्थित हैं। इन में इडा नाडि में चंदर, पिंगला नाडि में सूर्य तथा सुशुमना में अगनी देवतास्थित हैं। जो लोग इडा, चंद्र और पिंगला, सूर्य, नाडी से प्रानवायू का अभ्यास स्वरोदेक शास्त्र के अनुसार निरंतर करते हैं, उनकी द्रिष्टित रहकालिक होने लगती है, यानि उन्हें भविशे का भान होने लगता है, इन नाडियों के स्वर से शुब अशु किसी कारे के सिद्ध होने या बेकार जाने का ज्यान प्राप्त किया जा सकता है, स्वरोदेक शास्त्र में इनकी विस्तार से चर्चा है, शुब कर्म में चंद्र या इर्डा नाडी का चलना तथा रोडर कर्म में सूर्य या पिंगला नाडी का चलना अच्छा माना जाता ह इर्डा नाडी चलने का आर्थ है बायने नाक से श्वास का चलना और पिंगला नाडी चलने का आर्थ है दाहिनी नाक से श्वास का चलना किस समय कौन सी नाडी चल रही है इसका अनभव आप अपनी नासिका छिद्रों के पास अपनी हमगुलियों को ले जाकर कर सकते हैं इन नाडियों के चलने का क्रम इस प्रकार से हैं। नाडियों के चलने वाली शक्ति ही कुंडलनी शक्ति है। एक रेख में कुंडलनी जगाने का प्रयास नहीं करना चाहिए। निरंतर साधना एवन अभ्यास से जब कुंडलनी जाकती है तो वे हूपर की तरफ उठती है। उस समय सुष्म्नानाडी प्राणवायू के लिए राजपत बन जाती है। जैसे एक राजा राजमार से अपने पूरे एश्वर्य के साथ निकलता है। वैसे ही प्राणवायू सुष्म्नानाडी में सुक पूरवक बहती है। उस समय चित्यानी मन मिरालंब हो जाता है और योगी को किसी भी प्रकार का भय नहीं रह जाता। तंत्रशास्त्रों में सुशुम्नानाडी की बहुत महिमा बखान की गई है। इसे शुन्य पद्वी, भ्रह्मरंद्र, महापत, शमशान, शामभवी, मध्यमार का आधी नाम दिये गए हैं। कुंडलनी के जागरण में महामुद्रा का विशेश विधान है। इस महामुद्रा को आधिना आधी महा सिद्धों ने प्रकर्ट किया था। इस महामुद्रा से पंच्च महाकलेश, अविध्या, अस्मिता, राग, द्वेश और अभिनिवेश रुपीशोग मुह आधी नष्ट हो जाते हैं। जागने के बाद जब कुंडलनी शक्ती ऊपर की तरफ उठती है तो सारे चक्र खिल जाते हैं। ब्रमग्रंथी, विष्णुग्रंथी, और अुद्रग्रंथी खुल जाती हैं तथा शरी में स्थित शटचक्र, पून, विख्षित होते हुए खुल जाते हैं। शरीर के मेर दंड के भीतर, भ्रामनाडी में अनेक चक्रों की कलपना की गई है, लेकिन मुख्य रूप से 6 चक्र होते हैं. इन शी चक्रों के नाम, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मनिपूरक, अनाहत, विशुद्ध और आग्या चक्र हैं तथा इनकिस्थान क्रमशयोनी, ल नहीं पर परात पर पुरुष, सहस्त्रों, पनकुडियों वाले कमल पर बैठा है. आदीशंकर आचारे के सौन्दर एलाहरी के अनुसार कुंडलिनी शक्ति का जागरण, भ्रामरंद्र, सुशुम्नानाडी, मिस्थिच्छी चक्रों का भीदन करके किया जा सकता है. हमारी चरीर को ब्रभावेत, प्रारम के पांच चक्र, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मनिपूरक, अनाहत, विशुद ही करते हैं. उनके अधिक्ति क्रमशा पृत्वी, अगनी, जल, वायू और आकाश है. आग्या चक्र महतत्र से संचालित और मन यानी संसकारों को ब्रभावेत करने वाला है. सुयोग्ये गुरु सवप्रथम, योग, प्रणायाम, ध्यान और साधना के माध्यम से शिशे के इंची चक्रों का भीदन करता है. इसकी शुरुवात मूलाधार चक्र से होती है. प्रतेक चक्र के भीदन पर शिशे को विस्मित और चकित कर देने वाली सिध कर 20. मूल आधार चक्र सुशुनानाड़ी के सबसे निचले भाग में मूल-ाधार-चक्र स्थित होता है. इसकी स्थिती गुदादवर एवं जनांगों के बीछ बताई गई है. योग, शास्त्रों में इसे चेतन शक्ती का प्रौन वूर्जा केंद्र कहा गया है. शरीर के इसी आधार केंद्र में कुंडली नी महाशक्ती कुंडली मारे प्रसुक्त मुद्रा में दभी पड़ी रहती हैं और योगिक सादनों के माध्यम से जागरित होने पर शट चक्रों का भेदन करती हुई सहस्त्रार की यात्रा करती है तथा अनेका नेक अतिंद्रिये दिविक्षमताओं का गुप्त भांडागार साधक के सामने खोल देती है मस्तिष्क को प्रांड विद्युत के शक्ती धारा की आपूर्ती इसी केंद्र के माध्यम से होती है वेग्यानिकों ने इस केंद्र का संबन प्रजनन ग्रंथियों से जोड़ा है यह वेशक्ती केंद्र है जिसमें कानबासना की अधिक्ता होती है और इसे साधित नियंत्रिते इवां परिश्क्रित करके उच्छत्रिये शक्तियों का स्वामी बना जा सकता है मूलाधार चक्र की साधना करने वाले साधक वी रिवान एवां मोजस्वी तथा तेजस्वी बनता है वह अध्वितिये एवां अनुपम मेदा शक्ती का धनी प्रतिभावान व्यक्तित्व वाला होता है सौन्दर लाहरी में आदीशंकर आचारे कहते हैं कि मूलाधार चक्र में स्थित कुंडलनी शक्ति को सावित्री भी कहते हैं इसकी आराधना करने वाला यानी इस चक्र का भेदन करने वाला साधक एश्वर रिवान बनता है क्यूंकि इस अखिल विश्व ब्रह्मान का वैभाव इसी शक्ति युग्म के हाथ सन्नेहित है स्वाधिश्ठान चक्र मूलाधार चक्र के उपर स्वाधिश्ठान चक्र आता है नाभे चक्र के नीचे पेड़ू के पास स्वाधिश्ठान चक्र स्थित होता है इसे जीवनी शक्ति का केंद्र भी कहा जाता है वैज्ञानेकों ने इसे एड्रिनल ग्रंती मानना है और कहा है कि यह भागवीर यह रक्षा एवन जीवनी शक्ति के पोशन लक्षन का प्रमुख केंद्र है स्वाधिष्ठान चक्र की साधना करने से कामवासना पर नियंतरन सकता है और साधक भ्रमचारी और उर्द्वरेता बनता है स्वाधिष्ठान चक्र में रूद्रही अगनी बनकर निवास करते हैं इस चक्र का भेदन करने से साधक पैश्च विद्याओं में निशनात हो जाता है। वो अपने स्थूल और सुक्ष्म शरी में व्याप्त समस्थ दहिक और दैवेक दोशों को नश्ट करने में सक्षम हो जाता है। मनिपूरक चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र के उपर मनिपूरक चक्र आता है। मनिश्य के शरीर में हुरदय से नीचे नाभी के स्थान में मनिपूर चक्र स्थित होता है। प्रान ओर दा का केंडर होने के कारण वेग्ञानेकों ने इसे सुलर प्लेक्सस और पाचंठसं स्थान से जुड़े होने की वजह से इसे इपीग्यास टेल प्लेक्सस नाम दिया गया है. इसका संबन्द शरी में स्थित पैंकरियास की गरंतितंतर से भी होता है. शरीर वेज्ञानिकों ने अपने रिसर्च के निशकर्ष में यह बताया है कि नाभी स्थान में स्थित चेताय केंद्र का संबंद सनायू तंतर से होता है इसमें सनायू तंतर का जाल बेच्छा होता है और मस्तेश्क की भानती इसमें भी एक लेबलिबासा भूरा पदार्थ जिसे ग्रे मैटर भी कहते हैं भरा हुआ होता है इस केंद्र को एब्डुमिनल ब्रेन की संग्या दी गई है और बताया गया है कि चेतना शक्ती का यह व्य है प्रमुख केंद्र जिसकी साधना करने से शरी में प्राणू जाका या तेजस शक्ती का अभिवर्धन और पाचन संस्थान का शुद्धी करण होता है मनिपूरक चक्र की साधना करते हुए इस चक्र का भेदन करने वाला साधक उस दिव्य शक्ती के साथ अपना संबंद बना लेता है जो उसकी मनस्विता, तेजस्विता और समर्थता की दिव्य जोती को विश्व आकाश में बिजली की तरह चमकाती है अर्थात प्रकाशित सबसे बड़ी बात इस चक्र का भेदन करने पर साधक काम बीच का रहस्य जान लेता है और काम बीच का रहस्य जान लेने से उसके लिए सानसारिक सुखों की कमी नहीं रहती अनाहत चक्र, मनिपूरक चक्र के बाद अनाहत चक्र आता है अनाहत चक्र को मनुष्य के हिर्दय स्थान में स्थित चेतना शक्ती का भावना प्रदान के इंद्र माना गया है शरीर वे ज्यानिकों ने इस था यमस ग्लैंड के आसपा स्थित माना है मनुष्य के मस्तिश में स्थित चेतना, ज्यान, बुध्धी और तर्क प्रदान होती है वहीं मनुष्य के हिरदय में स्थित चेतना का संबन संबेधना से होने के कारण मनुष्य दुख सोख के छोटे बड़े था पेड़े से उद्वेलित और आनंदित होता रहता है अनाहत चक्र की साधना करने अर्थात अनाहत चक्र पर ध्यान के इंद्रित करने से यह जागरित होने लगता है और फिर हिरदय में द्वंद की स्थिती समाप्त हो जाती है और व्यक्ति के जीवन में अनिवर चनिय आनंद का समराज्य चा जाता है अनाहत चक्र की साधना जीवन मृत्यु के वास्तविक रहस्य को सुलजाती है और उससे चुटकारा पाने का मार्ग बताती है अनाहत चक्र को भेदने से साधक में नीक्षीर विवेक कर सकने की ख्रमता का विकास हो जाता है अर्थात अनुचित का त्याग और उचित को ग्रहन कर सकने की स्वाभाविक प्रवृत्ती का विकास हो जाता है इस प्रकार से बेहंस जैसा धवल और ब्राहमी शक्ती का वाहन बन सकने की पातरता प्राप्त करता हुआ अठारह विद्याओं में निप्रुन एवन निशनात बन जाता है दरसल सुक्ष मद्रिष्टी से देखें तो पातरता के आभाव से ही मनिश्य को आभाव ग्रस और असफल रहना पड़ना है विशुद्द चक्र, शरीर के गरदन वाले भाग में पाई जाने वाली अंतहस्रावी ग्रंते को थायराइट ग्लेंड कहते हैं विज्यानिकों के अनुसार शरीर की पचन-पाचन की प्रक्रिया को कारियान विते इवान नियंतरित करने में थायराइट ग्लेंड की भूमी का बहुत महत्वपून होती है यह थायराइट ग्लेंड ही इस पूरी प्रक्रिया को संपन करती है लेकिन बहुत कम लोगों को यह बात पता होगी कि थायराइड ग्लेंड मन की चन चलता को दूर करने में भी बहुत महत्वपून रोल निभाती है योग विद्या के विशेशग्यों ने शरीर के कंठ भाग में स्थित इस थायराइड ग्लेंड के आसपास किस नायू प्रवाहा को ही विशुद्ध चक्र संबोधित किया है और इसे भावन शुद्धी का केंद्र माना गया है मानसिक असंतुलन को दूर करने के लिए इस विशुद्धी चक्र का शोधन परम आवश्चक माना जाता है गर्दन के निचले भाग में स्थित इस विशुद्धी चक्र पर ध्यान करने से भूख प्यास, सुख दुख और इन सब के कारकों पर विज़ प्राप्त की जा सकती है आवेश्ध जैयत गतिविधियों पर नियंतरन भी इस चक्र की साधना यानी इस चक्र पर ध्यान करने से प्राप्त किया जा सकता है विशुद्ध चक्र के बारे में शंकर आचारे कहते हैं कि विशुद्ध चक्र में स्वट्स फटिक जैसे शिव के साथ उनकी कारे शक्ती के रूप में निवास करने वाली तुम महाशक्ती को नमस्रकार है यह संसार तुमारी ही जोती से अग्यानूपी अंदकार से चुटकारा पाकर आनंदित होता है। शरीर वे ज्यानिकों ने आग्या चक्र की संगती पीनियल ग्रंथी से बैठाई है जिसे मास्टर ग्लेंड भी कहा जाता है। जब खुलता है तो उसे गुप और प्रसुप्त अतिंद्रिये शक्तियों के जाग्रण का विशेश ग्यान साधक को सहजी प्राप्त हो जाता है। उस समय बहिर मुखी प्रवृत्ती का स्थान अंतर मुखी स्वभाव ले लेता है और ऐसा व्यक्ति किसी भी क्षित में प्रगती कर सकता है और उसके चर्म उद्कर्ष पर पहुंच सकता है। ब्रह्म अरंद्र में स्थित पंचों चक्रों का भीदन करता हुआ साधक जब छठे चक्र यानी आग्या चक्र का भीदन करता है तो उसकी दिविद्रिष्टी जागरित हो जाती है। शंकर जी की तरह कामदेव को जला देने में समर्थ अगनी रूप तीसरा नीत्र ब्रिकुट्टी स्थान में स्थित आग्या चक्र ही होता है। धारा की तरह हिंची चक्रों से होती हुई उपर सहसरार कमल में तुम जाविराजती हो। सूर्य, चंद्र और अगनी, इला, पिंगला और सुशमना तुम्हारी कला पर आश्रित हैं। माया तीद जो परात पर महा पुरुष हैं, तुम्हारी ही आनंद लेरी में स्नान करते हैं। इंची चक्रों के भेदन के दौरान प्रान वायू, भ्रहमरंद्र अर्थात सुशमना नारी में ही गती करता है। इंचहों चक्रों के भेदन के पस्चात गुरु अपने साधक्षिशे से वो साधना करवाता है जो उस महा सर्प्रिनी परमशक्ती कुंडलिनी को जागरित करती है। अगर आप उर्जा के इस आयाम को सक्रिय करते हैं तो जीवन के अन्य आयाम खोल जाएंगे। कुंडलिनी योग मूल रूप से सबसे जोखिम भरा योग है। अगर आपको गहरी खाई में कूदना है तो या तो आपको पागल होना चाहिए या आपको किसी पर जबरदस्त भरोसा होना चाहिए। तो कुंडलिनी क्या है? अभी मैं बोल रहा हूँ ये कुंडलिनी है। आप सतर्क हैं और सुन रहे हैं अगर आप सतर्क होकर सुन रहे हैं ये कुंडलिनी है। एक भूल खिल रहा है वो कुंडलिनी है। एक कुत्ता भौक रहा है वो भी कुंडलिनी है। या दूसरे शब्दों में अस्तित्व की मौलिक जीवन शक्ती को हम कुंडलिनी कहते हैं। अब सिस्टम के भीतर, मानव प्रणाली के भीतर, अगर आप इसे एक तरह के जीवन पैकेज के रूप में देखें, तो ये जीवन का एक टुकडा है। जीवन का ये टुकडा एक खास तरीके से इस उर्जा की परतों के साथ पैक किया गया है। उर्जा का एक आयाम तुरंत जीवित हो जाता है क्योंकि ये आपके अस्तित्व की प्रक्रिया के लिए जरूरी है। उर्जा के अन्य आयाम तब तक जीवित नहीं होंगे। जब तक आप उनके बारे में कुछ नहीं करते। जब तक आप उनके बारे में जागरुक नहीं हैं और उन्हें एक खास तरीके से सक्रिय नहीं करते तब तक वे अस्तित्व में नहीं आते वे शांत रहते हैं निश्क्रिय उर्जा उस उर्जा से बहुत बड़ी है जो अभी उप्योग में है अपना जीवन चलाने के लिए एक भौतिक जीवन को पूरी तरह से जीने के लिए एक पूर्ण भौतिक और बौधिक जीवन जीने के लिए आपको चक्रों में से बस 21 चक्रों को सक्रिय करना जरूरी है इन 114 में से अगर 21 सक्रिय हैं तो आप पूरा जीवन जीएंगे आप किसी भी कमी को महसूस नहीं करेंगे आप एक पूरा भौतिक जीवन जीएंगे आपके जीवन में कोई समस्या नहीं होगी आप सोचेंगे कि आप एक बड़ी सफलता हैं लेकिन आप केवल 21 है जो की 21 प्रतिशत से कम है 114 में से 20 प्रतिशत से कम 20 प्रतिशत से कम में भी आप बिना किसी कमी के पूर्ण जीवन महसूस करेंगे जीवन का बाकी प्रतिशत वो किस बारे में है अगर आपका इरादा सिर्फ अच्छे से जीने का है तो इसकी जरूरत ही नहीं है अगर आप उर्जा के इस आयाम को सकरिय करते हैं तो जीवन के अन्य आयाम खोल जाएंगे एक बात ये है कि क्या आप उन आयामों के लिए तयार ہیں सवाल ये नहीं है कि ये अच्छा है या बुरा सवाल ये है कि क्या आप उसके लिए तयार है क्योंकि भले ही सबसे अच्छी चीजें आपके जीवन में आए पर आप उनके लिए तयार नहों तो ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा आपके अनुभव में ये अच्छा नहीं होगा अगर कुछ आपके पास तब आया जब आप उसके लिए तयार नहीं थे है की नहीं अगर ये सबसे बड़ी चीज हो तो भी शायद ये सबसे बड़ी चीज हो पर ये तब आई जब आप तयार नहीं थे तो ये अच्छी बात नहीं है, है ना? तो क्या आप तयार हैं? ये पहला सवाल है अगर आप तयार हैं, तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं? हम इसे कैसे सक्रिय कर सकते हैं? ऐसा करने के कई तरीके हैं, कई कई तरीके लेकिन कुंडलिनी योग कुंडलीनी योग अभ्यास से लोग परिचित हैं? ठीक है कुंडलीनी योग मैं किसी पर टिपणी नहीं कर रहा हूँ कुंडलीनी योग मूल रूप से सबसे जोखिम भरा योग है मैं जोखिम भरा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये सबसे शक्तिशाली भी है सबसे शक्तिशाली हमेशा सबसे खतरनाग भी होता है अगर गलत तरीके से किया जाए तो अभी दुनिया में कई प्रकार की उर्जाएं है बिजली को भी कई अलग-अलग तरीकों से पैदा किया जा रहा है एक तरीका है कि हम इसे परमाणू रियाक्टरों के माध्यम से करते हैं ये उर्जा उत्पादन का सबसे कारगर तरीका है जिसे हम अभी जानते हैं लेकिन ये सबसे खतरनाक तरीका भी है है न? जब चीजें गलत हो जाती हैं तो वे गंभीरता से गलत हो जाती है ये खराब हो जाता है तो ये वास्तव में इस तरह खराब हो जाता है कि आप इसे ठीक नहीं कर सकते कुंडलिनी योग भी ऐसा ही है ये सबसे शक्तिशाली है पर ये सबसे खतरनाक है ज़रुरी तयारी और मार्गदर्शन के बिना विशेशग ये मार्गदर्शन निरंतर मार्गदर्शन और देखरेक के बिना किसी को कभी इसका प्रयास नहीं करना चाहिए पर समस्या ये है कि इस पर किताबें लिखी गई है और सभी उच्चतम योग करना चाहते हैं कोई भी एसे शुरू नहीं करना चाहता सब जी के साथ वर्ण माला शुरू करना चाहते है ये रवया अपने आप में ही खतरनाक है जो शक्ती जीवन में परिवर्तन ला सकती है वो जीवन का विनाश कर सकती है सिर्फ इसलिए कि जरूरी प्रतिबधता, समर्पन, ध्यान और समझ के बिना इसे किया जा रहा है कुंडलीनी उपर उठने से, अगर कुंडलीनी उपर उठती है तो आपके जीवन की आयाम इतनी तेजी से बदलेंगे कि आपको बाहर भी जल्दी बदलाव लाने के लिए तयार होना चाहिए वरना चीजें बड़े पैमाने पर बिखर जाएंगी शास्त्रिय योगिक परमपराओं में हम पारिवारिक स्थितियों में रहने वाले लोगों को एक प्रकार का योग सिखाते हैं एक अन्य प्रकार का योग है जो हम तपस्वियों को सिखाते हैं इशा में हमारे पास दोनों रूप हैं हमारे पास तप योग है और सामान्य योग भी है हम आपको तपस्वी योग कभी नहीं सिखाएंगे ये योग का सबसे शक्तिशाली तरीका है लेकिन इसमें अनुशासन और फोकस की जरूरत होगी जो आप अपने सामान्य जीवन में नहीं कर पाएंगे अगर आप उस तरह का योग करते हैं तो ये आपके बाहरी जीवन को तुरंत तोड़ फोड़ देगा अब ये योग आपके जीवन में जोड़ तोड़ करने के लिए नहीं बनाया गया है ये आपके जीवन को बहतर बनाने के लिए बनाये गया है जब जीवन बहतर होता है जब चीजें बहतर होती हैं आप अधिक पैसा कमाते हैं आपका बिजनिस बहतर हो रहा है आपका पेशा बहतर हो रहा है आम तोर पर दुर्भाग्य से परम की तलाश करने की आपकी लालसा धीमी हो जाती है तो वास्तविक अर्थों में ये तरीका अच्छा नहीं है पर ये आज की दुनिया में काम करने का एक मात्र तरीका है और ये एक मात्र तरीका है जो अधिकांच लोगों के लिए कारगर होता है बहुत कम लोगों के लिए हम इसे अन्य तरीकों से कर सकते हैं हम इन सभी चीजों को दरकिनार कर सकते हैं और बस बहुत ही शक्तिशाली तरीके से काम कर सकते हैं पर ये उनके आसपास के सभी सामाजिक धांचों को खत्म कर देगा जो हर किसी के लिए अच्छा नहीं है तो ये विभिन आयाम है अगर कुंडलीनी योग का अभ्यास करना है तो आपको एक निश्चित प्रकार के वातावरण में होना चाहिए आप सामाजिक परिस्थितियों में रहकर कुंडलीनी योग नहीं कर सकते वरना कुंडलीनी योग के नाम पर आपको सरल कर रहे हैं क्योंकि कुंडलीनी योग आपको कुछ दिनों के भीतर बदल सकता है अचानक अभ्यास के दो दिनों बाद ही आप अपने ही घर में एक अजनभी की तरह महसूस करेंगे क्या हमकुष बदल दे क्या हम कुंडलनी उचा उठा सकते हैं? हाँ हम कर सकते हैं एक तरीका ये है कि मददगार महौल बनाया जाए ताकि ये धीरे-धीरे बढ़े दूसरा तरीका इसे इस तरह भड़काना है कि ये जल्दी से बढ़ जाए अगर ये जल्दी से बढ़ जाती है तो सब कुछ नाटकी ये रूप से बदल जाता है अगर ये धीरे धीरे बढ़ती है तो बदलाव धीरे धीरे होगा आप समय के साथ बदलाव संभाल पाएंगे लेकिन अगर ये बहुत जल्दी होता है तो आप बदलाव संभाल नहीं पाएंगे ऐसा लगेगा जैसे चीजें बिखर रही हैं तो ऐसा करने के अलग-अलग तरीके हैं कितने तरीके हैं? बहुत सारे तरीके हैं मैं सभी तरीके नहीं बताऊँगा ऐसा करने के कई तरीके हैं मूल रूप से इसे करने के 112 तरीके हैं 112 तरीके हैं जिनसे आप इसे अपना सकते हैं आधार से ओ, इसके लिए आपको ढाँचे को जानना होगा वरना ये बहुत लंबा हो जाएगा इन 114 चक्रों में से साथ ऐसे हैं जिनें हम साथ आयामों के रूप में पहचानते हैं इन में से छे शरीर के भीतर हैं एक भौतिक शरीर के बाहर है इसलिए अगर आप इन 112 तरीकों को अपनाते हैं तो आप 6 चक्रों को संभाल लेंगे साथवी को आप संभाल नहीं सकते 112 तरीके हैं जिनसे आप एक चक्र को प्राप्त कर सकते हैं जिसे हम आगना कहते हैं लेकिन आगना से सहस्तरार तक कोई रास्ता नहीं है इसका कोई तरीका नहीं है आपको बस एक खाई में कूदना है अगर आपको खाई में कूदना है तो आपको पागल होना चाहिए या आपको किसी पर जबरदस्त भरोसा होना चाहिए कोई व्यक्ति कूदो कहता है और आप कूद रहे हैं क्योंकि आपको किसी पर इतना गहरा भरोसा है लेकिन जब वो जंप कहता है तो ये आपके लिए अच्छा ही होगा आप बस एक बिना तल के गड़े में कूच जाते हैं तो मुलाधार से आगना तक की यात्रा वहाँ पहुँचने के 112 रास्ते हैं पर वहाँ से वहाँ तक कोई रास्ता नहीं है ये सिर्फ एक छलांग है वो विश्वास में, भक्ती में या पागलपन में हो सकता है चुनना आपको है जानेंगे कि साथ चक्र, साथ सरीर, उसमें आने वाले ब्लॉक और उसको कैसे हम मिटा सकते हैं उसका निवारण कैसे कर सकते हैं ये सारी बातों की समझ हम इस वीडियो में देखेंगे साथ सरीर और साथ चक्रों को समझने के लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि हम परम उर्जा और आत्मिक जगत से कैसे जूड़े हुए हैं परम उर्जा के बारे में देखें तो वो एक समुद्र जैसा है जैसे एक मचली समुद्र के अंदर होती है उसे समुद्र के बारे में पता नहीं चलता उसी तरह से हम ये परम उर्जा के अंदर होते हैं और परम उर्जा से ही बनते हैं इसके लिए इस परम उर्जा को दूर से देखना नामुम्किन है अगर हम समझने के लिए सिर्फ देखे तो ये जो परम उर्जा है ये कुछ इस तरह से हमें दिखेगी कि एक प्रकास मैं गोले के रूप में वो परम उर्जा हमें दिखेगी और उस प्रकास के अंदर वो परम उर्जा के अंदर हम अगर चले जाते हैं तो हमें इस तरह से दिखाए देगा हम इसी परम उर्जा में है और इसी परम उर्जा से बनते हैं इस परम उर्जा को सास्त्रों में तीन मिलकर एक देव के नाम से बोला गया है और वो है ब्रह्मा, विष्णु और शेव इनको तीन मिलकर एक देव के रूप में बताया है क्योंकि ये उर्जा तीन काम करती है जो कि ब्रह्मा का काम, विष्णु का काम और शेव का काम सास्त् जो की मिलके होता है God, जी ओ डी, ये जो परम उर्जा है, वो पदार्थ को बनाती है, उसको समालती है, और उसको नश्ट भी कर देती है, या बिखर के वापिस उर्जा में कनवर्ट कर देती है, जैसे आपने देखा होगा कि पानी गनीबूत होके बर्फ बनता है, उसी तरह स ये जो परम उर्जा है, वो गनीबूत होके पदार्थ बनती है, और पदार्थ से हमारा अस्तित्व बना हुआ है, अगर विग्नान की दरश्टी से देखें, तो विग्नान में उन्हें तीन नाम दिये हैं, प्रोटोन, ड्यूटोन और एलेक्टोन, जब पहली बार ये उर पदार्थ में से कैसे धीरे धीरे अस्तित्व आया, जैसे कि मचली के रूप में, कच्छुए के रूप में, बंदर के रूप में, सेर के रूप में, और फिर मानव के रूप में आया, और कैसे वो वापिस नष्ट हो जाता है, वो इससे हमें पता चलता है, इस जीव को हम ऐसे भी देख सकते हैं, हमारे इस पृत्वी के उपर, जैसे पेड़ पोधे हैं, पसु पक्षियां हैं और मानव, इस तरह से इस पृत्वी के उपर विक्सित हुआ, अगर हम देखें, तो हमें ये देखने मिलता है, कि पसु और जो वनस्पती है, उसके अंदर कोई समझ नहीं है, कोई मेमरी पावर नहीं है, वो अपने अनुभवों को संग्रहित नहीं करता, पर जो मनुस्या है, उन्होंने इस पृत्वी पे हुए अपने जो अनुभव है, उसको संग्रहित किया है, और उसको संग्रहित करने की वजह से, जो जगत बनता है, वो है आत्मिक जगत या जीवात्मा का जगत बनता है, अभी हमारे पास यहाँ पे तीन चीजे हो जाती है, पहले दो चीजे थी, जिसमें से एक था परम आत्मा, परम उर्जा, और एक था सरीर जब परम उर्जा से सरीर बनता है तो वो एक अस्तित्व बनता है पर जब अस्तित्व बनता है तब उसको जो अनुभव होते हैं वो अनुभव को संग्रहित करके एक जीव बनता है जीवात्मा जगत बनता है अब ये जीव जो है वो हमारी सबसे बड़ी कठिनाईया है हमें जीवन में जो भी problem है जो भी कठिनाईया हमें आती है वो ये जीव जगत की वज़े से है जीव की वज़े से है ना कि हमें परम उर्जा की वज़े से problem है ना ही हमारे सरीर की वज़ा से problem है, पर हमें जो problem है, वो ये जीव की वज़ा से, तो कैसे, वो हम देखेंगे आगे, पर हम यहाँ पर एक चीज देख सकते हैं, कि जब एक व्यक्ती निर्वान पा लेता है, यह हम कहते हैं कि enlightenment पा लेता है, तब सिर्फ दो ही चीज वापिस बच जाती है, जो उर्जा है वो, और उनका सरीर, दो ही बच जाता है, बीच में से यह जो जीवात्मा जगत है, वो पुरा निकल जाता है, तो वो सारी समझ हम आगे देखते जाएंगे, अगर इसको हम और तरीके से देखें, तो हम यह कह सकते हैं, कि मेरे अवतराण योग वाले वीडियो में भी हमने यह देखा है, कि सबसे पहले एक सुद्ध चेतना थी, उसको हम परम उर्जा कहते हैं, या परम आत्मा कहते हैं, उसके अंदर से पहला जीवन विख्सित हुआ, कि सुद्ध जो चेतना थी, वो कैसे अस्तित्व में आया, उसके बाद न चलने वाला अस्तित्व आया, उसके बाद पृत्वी और पानी दोनों में चलने वाला अस्तित्व आया, अहिंसक चानवर अस्तित्व आया, हिंसक पसु अस्तित्व आया, और उसके बाद समझ वाले जो अस्तित्वा है यानि कि मनुस्या है वो विक्सित हुआ। अब इस अस्तित्वा के अंदर हम देखें तो यह अस्तित्वा में भवतिक सरीर और मुलाधार चक्र तो है पर समझ सिर्फ मानव में ही है। अगर हम यहाँ पे देखें, पता चलता है कि यहाँ पे सिर्फ सुन्य था, उसके बाद यहाँ पे अगर हम देखें तो यह एक, दो और तीन जगा पे सिर्फ सरीर था और परमात्मा थी, पर यहाँ से समझ सुरू हुई और वो समझ को मानव ने संग्रहीत करना सुरू किया मन के रूप में या जीव के रूप में यानि मानाव अगर समझ का उपयोग न करे तो वो पसू जैसा ही हो जाता है तो अब हम ये देखेंगे इडा पिगला सुसुमना नाडी से कुंडलीनी सक्ति को गुजार कर साथ चक्रों और साथ सरीरों का विकास करके कैसे हम साधरन मानाव देविया दानाव और सर्वसक्तिमान इश्वर में आगे का विकास कैसे कर सकते हैं और कैसे वापिस सुन्य में खो जा सकते हैं यहां से हमें पता चलता है कि यहां से हमारा जिवात्मा जगत सुरू होता है यानि कि हमने जो अनुभव किये वो हमने संग्रीत करना जीव के रूप में या मन के रूप में अगर उस जीव को हम समझे तो इस चक्रों को हम अची तरह से समझ सकते हैं यही हम देखना चाहते हैं कि सभी चक्रों की समस्या क्या है और उसे हम कैसे पार कर सकते हैं सबसे पहले हमें ये याद रखना है कि ये सारी बाते हमारे मनस सरीर में होती है, इसलिए medical जाच करने पर हमारे भौतिक सरीर में ये कुछ भी नहीं मिलता, तो जैसे मैंने पहले इस स्लाइड में बताया कि ये जीवात्मा जगत के अंदर ये सब कुछ होता है, हमारे जीव के या मन भी कहते हैं, इसके लिए ये हमारे भौतिक सरीर के अंदर कुछ भी नहीं मिलता, पर आध्यात्मिक रूप से कहा गया है कि हमारे सरीर के साथ ये जुड़े हुए साथ चक्र है, जो की पहला है मुलाधार चक्र, स्वाधिश्टान चक्र, मनिपूर चक्र, अनाहा चक और ये चक्रों की जो अनुभूति होती है, वो सरीर, जो है वो भी साथ सरीर होते हैं, भौतिक सरीर, भाव सरीर, सुक्स्म सरीर, मनस सरीर, आत्मिक सरीर, भ्रह्म सरीर और निर्वान सरीर, और इस चक्रों को जो उर्जा देने वाली नाडिया होती है, वो तीन नाडिया हो देखेंगे कि इडा नाड़ी, पिंगला नाड़ी और सुसुमन नाड़ी क्या है तो जैसे हमने आगे देखा कि हमारा एक भवतिक सरीर इस पृत्वी के उपर उर्जा की गनीबूत होने से आया जब हम अस्तित्व में आये तो हमने कुछ अनुभव किये कुछ हमारे साथ हुआ, कुछ हमारे सरीर के साथ हुआ तो हमें कुछ अनुभव हुए कुछ अच्छे अनुभव थे, कुछ बुरे अनुभव थे वो अनुभव को हमने संग्रीत किया और उससे हमारा जीव बना जो अनुभव संग्रीत हुए है अब उस अनुभव में कोई-कोई लोग ऐसे होते हैं, जो कि उसको स्विकार करके चलने वाले होते हैं, उनको इडा नाडी से चलने वाले लोग कहते हैं, या स्त्रेंड स्वभाव वाले लोग कहते हैं, स्त्री जैसे स्वभाव वाले, स्त्रेंड स्वभाव यानि कि स्विका करके चलने वाले, कि जो हो रहा है, कि ऐसे अनुभव हमें हो रहे हैं, अच्छे अनुभव भी हो रहे हैं, बुरे अनुभव भी हो रहे हैं, उसको स्विकार करने के चलने वाले जो लोग हैं, उसको त्रेंड सोभाव वाले लोग या इडा नाडी वाले लोग कहा जाता है, और इसको ठीक करने के लिए, जैसे हमने देखा, कि यह जो जिवात्म जगत है, उसको हमें निकालना है, उसको निकालने के लिए जो साध्ना पद्धती बनी है, वो है तंत्र की साध्ना पद्धती, तंत्रा जो पुरा बना है, वो इडा नाडी के लोगों के लिए है, उसी त जरीर की तकलिफे कम करने के लिए जो प्रयत्न किये जाते हैं, उसको हम मरदाना स्वभाव कहते हैं, उसको पिंगला नाडी वाले लोग कहते हैं, और उसके लिए जो साधना पद्धती डेवलप हुई है, वो है योग की साधना पद्धती, तीसरा जो है, वो है सुसुमना न सुसुम्ना नाड़ी का मतलब होता है कि प्यार समझ, सिर्फ हम ये समझ लेते हैं कि स्विकार भाव वाले स्वभाव से क्या-क्या तकलिफ होती है, मरदाना स्वभाव से क्या-क्या तकलिफ होती है, ऐसे जो लोग है कि ये दोनों स्वभाव को समझ लेते हैं, उन लोगों को सुसुमना नाड़ी से चलने वाले लोग कहे जाते हैं जो कि साक्सी भाव से चलते हैं उनके लिए जो साधना पद्दती डेवलप हुई है वो है सांख्य की साधना पद्दती अब अगर चक्रों के बारे में हम देखें तो ये सारे चक्र अलग-अलग कलर में दिखाये जाते हैं अलग-अलग रंग से दिखाये जाते हैं और उसके अंदर कुछ पंक्रिया भी आप देख सकते हैं ये जो कलर है वो इसलिए दिखाये जाते हैं क्योंकि प्रकास जो है, प्रमूर्जा जो है, उसका जो गनीबूत होते हैं, तब कितना गनीबूत होता है, उसके हिसाब से अलग-अलग colorful बनते हैं. जब हम ध्यान के द्वारा जिवात्मा जगत में जाते हैं तब जो जिवात्मा हमें दिखती है वो इस कलर में दिखती है यानि कि कोई मुलाधार चक्र में अटका हुआ जीव है तो वो हमें लाल कलर से दिखाए देगा और जो अनाह चक्र में अटका हुआ जीव है वो हमें ह उतनी परिक्साएं हैं जो एक्जम हमें पास करके उस चक्र को हमें पार करना है जैसे कि मुलाजार चक्र में चार पंख्री है उसका मतलब है कि उसके अंदर चार प्रकार की कठीनाईया है और वो हमें पार करनी है सबसे ज़्यादा जो कठीनाईया है वो सहस्तरार चक्र में ह सहस्त्रा चक्र में हजार पंखड़िया बताई, हजार यानि कि हजारो ऐसी चीजे हैं जो कि हमें सहस्त्रा चक्र में पार करनी पड़ते हैं, अब हम यह देखेंगे कि यह चक्र होते क्या है, जिस बिंदू से उर्जा फैलती है, उसे चक्र कहा जाता है, और उर्जा मिलने से जो अनुबुती फलित होती है उसे सरीर कहते हैं जब बच्चा पैदा होता है तो उसे प्राण उर्जा नाभी से मिलती है और जीवन भर मिलती रहती है गुर्थवा करसन के कारण सारी उर्जा मेरुदन या जिसे हम रीड कहते हैं उसके निचले भाग में जमा हो जाती है और बहुत थोड़ी उर्जा जो है उस सरीरों में गुमती रहती है जब मुलाधर चक्र या बिंदु से होते हुए भौतिक सरीर में उर्जा गुमती है तो भौतिक सरीर में मिलने वाला गनान होता है जैसे हम देख सून या स्वाद ले सकते हैं तब भौतिक सरीर मिला ऐसा हम कहते हैं इसका मटलब यह है कि जब एक बच्चा मा के घर्ब में आता है तो जिवात्मा जगत से उसको एक जीव मिलता है और जीव की उर्जा मिलती है वो पूरी की पूरी उर्जा नाभी से आके उसके मेरुदंड में जमा हो जाती है उसके बाद वो उर्जा को मुलाधार चक्र तक न ले जा सके और उसके सरीर में ना वो गुमें तो वो बच्चा पैदा होता है पर उसको हम मरा हुआ बच्चा कहते हैं वो मुरुत बच्चा पैदा होता है जबकि वो उर्जा मुलाधार चक्रा तक पहुँच जाए और मुलाधार चक्रा से पूरे सरीर में फैल जाए तो हम कहते हैं कि वो जिवित बच्चा पैदा हुआ क्योंकि वो उर्जा की वज़ा से अब वो बच्चा देख सकता है, सुन सकता है, स्वार ले सकता है और सारी प्रवरूती वो कर सकता है तब हम ये कहते हैं कि उस जीव को वो सरीर मिला वो सरीर वो जीव के साथ हो जाता है तो इस तरह से भोतिक सरीर मिलता है आम तोर पर हर 7 साल में एक चक्र काम करना सुरू करता है जैसे 7 साल में मुलाधार चक्र, 14 साल में स्वाधिस्टान चक्र और भाव सरीर 21 साल में मनिपूर चक्र और सुक्सम सरीर 28 साल में अनाहज चक्र और मनस सरीर और ऐसे ही दूसरे चक्र भी खुलते जाते हैं उसका मतलब है कि जब अलग-अलग बिंदू से उर्जा मिलती है तो उससे मिलने वाली अनुभुती का गनान होता है तब वो सरीर मिला ऐसा हम कहते हैं जैसे कि हमने देखा कि मुलाधार चक्र से अगर भहुतिक सरीर में उर्जा मिलती है तो हम कह सकते हैं कि भहुतिक सरीर मिल उसी तरह से अगर अनाहा चक्र से उर्जा मिल रही है तो अनाहा चक्र का जो सरीर है मनस सरीर जिसके अंदर विचार वगेर होते हैं तो वो विचार वगेर है जो है वो हमें मिलता है उसकी अनुभती मिलती है और उसकी अनुभती मिलने से हम यह कह सकते हैं कि हमें मनस सरीर भी मिल गया, अब हम यह देखेंगे कि अगर हर साथ साल में एक चक्र अपने आप ओपन हो जाता था, तो अब चक्रों को ओपन होने में बाधा क्या है या उर्जा फैलने में क्या ऐसी बाधा है, जिसकी वज़े से ये चक्र अपने आप नहीं खुलते, वो हम अब देखेंगे मेरे अवतरन योग वाले वीडियो में हमने देखा कि मनुस्य यहां कई जनम लेके आता है, हर एक जनम में हमने जो अनुभव किये हो वो सब की यादे हम अनुभव की कमपन के रूप में हमारे सरीर में संग्रहित कर लेते हैं या हमारे जीव में संग्रहित कर लेते हैं इसको अगर हम समझे तो उसका मतलब यह है कि जब हमें जीवन मिला जब हमारा पहला जीवन था, दूसरा जीवन था तीसरी बार हमें जीवन मिला जैसे जैसे हमें इस पुछवी के उपर जनम लेते गए तब हमारा एक मृत्यू हुआ और वो मृत्यू का कुछ कारण था मान लिजे कि एक जनम में हमारे हाथ या पैर को किसी ने काट दिया या जला दिया तो उसकी अनुभूती हमारे सरीर के अंदर कमपन के रूप में बैठ जाती है उसी तरह से अगर हम जा रहे थे और हमको सेर ने फाड़ के खा लिया या एक्सिडेंट होके हम मर गए तब हमें बहुत भई लगा वो भई का जो कमपन है वो भी हमारे सरीर में स्वाधिश्टान चक्र में बैठ जाता है अगर दूसरी इच्छाओं के बारे में देखें तो एक सुन्दर यूती को हमने देखा और उसके साथ संभोग करने की हमारी बहुत तीवर इच्छा हुई और अगर हम संभोग ना कर पाएं तब हमारे मुलाधार चक्र में जो अनुभव का कमपन जो है वो वहाँ पे बैठ जाता है उसी तरह से जब हमारे कोई प्रियजन का मृत्यू हो जाता है जैसे हमारे पत्नी या पती या छोटे बच्चों का मृत्यू होता है तब हमें बहुत दूख होता है तब उस अनुभव का कमपन जो है वो भी हम हमारे सरीर के अंदर संग्रहीत कर लेते हैं ये जो सारे कमपन है वो बाधा बन जाते हैं तो जब मनुष से मर जाता है तब वो कमपनों को क्या होता है वो कमपन हवा में रह जाती है और जब नया बच्चा पैदा होता है तो वो कमपन उस पर बैठ जाती है कैसे? जैसे मान लिजे कि ये सरीर जब मर गया तो हमारे अनुभव की जो एनरजी थी, वो अनुभव की एनरजी हवा में रह जाती है और उसका एक जिवात्मा जगत बन जाता है ये सरीर मर जाता है पर दुबारा दुसरा बच्चा पैदा होता है तब यही कंपन वापिस उसके उपर आ जाते हैं जिसको हम कहते हैं जीव आया या जीव के रूप में वो आ जाता है तो वो सारी अनुभूती उसमें वापिस आ जाती है सिर्फ हमारी अपनी अनुभूती नहीं पर ऐसे बहुत सारे मरे लोगों की कमबन जो है वो हवा में तैरती रहती है और समय समर पर हम अपने मन्स के वीचारों से उसको पकड़ लेते हैं और जैसे हम पकड़ते हैं वो भी हमारे सरीर में आके बैठ जाती है अगर इसको हम समझें जो जैसे किसी का खून हो गया हो या किसी के उपर बलातकार हुआ है या ऐसी कोई दुखत घटना किसी के साथ हुई है वो सारे अनुभव की कमपन भी जीवात्म जगत में होती है उसको भी हम हमारे वीचारों से पकड़ के हमारे सरीर में बिठा ले सकते हैं और अगर हम बिठा लेते हैं तो इस तरह से सारे blockages बन जाते हैं और वो कमपन की वज़ा से हमारे जो चक्रों की उ convenience हमारे पूरे शरीर में फैलनी चाहिए थी वो नहीं फैल थी और चक्र वहाँ पे रुख जाते हैं वहाँ से उ temperature को पास नहीं कर सकते हैं टो इस blockage को निकालने की विधी क्या है तीन प्रकार से हम इस block को निकाल सकते हैं पिंगला नाडी के लोगों के लिए है, वो meditation अगर हम करते हैं, उससे हमारी जो उर्जा हमारे सरीर के अंदर जखती है, वो उर्जा इस ब्लॉग को धक्का मार के निकाल देती है, तो ये हुआ पिंगला नाडी के लोगों के लिए, अब अगर हम इडा नाडी के लोगों के लिए सोचें, इडा नाडी जो की स्विकार भाव वाले हैं, तो उनके लिए जो ध्यान विदिया बनी है, वो जागरुकता वाली, यानि साक्सी भाव रखने वाली ध्यान विदिया हैं, जिसके अंदर, जैसे हम देखें, कि अगर हमारे सरी में इस तरह से ब्लॉकेजिस हैं, तो हम ध्यान में बैठते हैं, तब हम ध्यान देते हैं कि हमें क्या-क्या विचार हमारे मन में आते हैं, वो विचार ये ब्लॉकेजिस के होते हैं, अगर हम उसको पर ध्यान देते रहें, बिना निर्णे किये कि यह अच्छा है या बुरा है तब वो blockages अपने आप धीरे धीरे निकल जाते हैं उसी तरह से जो सुसुम्ना नाड़ी वाले हैं उनके लिए जो है वो है परमात्मा की blue healing light का meditation इसमें हम परमात्मा की blue healing light है उसको हमारे सरीर के अंदर लाते हैं क्योंकि सुसुम्ना नाड़ी वाले जो लोग है वो समझ के उपर चलते हैं तो समझ के द्वारा भी हम इसको निकाल सकते हैं अगर इसको हम देखें तो जैसे हमारे सरीर में ऐसे blockages है तो उस blockages निकालने के लिए हम परमात्मा उनकी जो blue light है उनको बुलाते हैं जब वो blue light आती है तब वो पूरे सरीर में घुमती है और हमारे सरीर में घुमने की वज़े से वो सारे blockages को इस तरह से मिटा देती है। इस वीडियो के बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर ये blue healing light ध्यान को कर सकते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं मेरी जो YouTube चैनल है मफद सीखो उसके अंदर इस वीडियो के नीचे मैंने उसका लिंक भी दिया है तो वो उस लिंक से आप उस वीडियो को देख के वो ध्यान कर सकते हैं अब ये तीन ध्यान विदिया हैं उसमें आप अपने स्वभाव के अनुसार उसमें से पसंद कर सकते हैं कि आप कौन सी ध्यान विदी करना चाहते हैं और वो ध्यान विदी करने से ये blockage इसको निकाल सकते हैं तो अब हम ये देखेंगे हमारा जो स जिर्फ है, वो किस तरह से चक्रों पे प्रभाव डालता है। और अगर व्यक्ति मर्दाना सभवाव यानि सहासी प्रहार करने वाला मस्कुलाइन है तो उर्जा सरीर में मर्दाना की और पिंगला नाड़ी से बहरे ये ऐसा कहा जाता है चक्रों को मरदाना औरजा मिल रही है तो उस चक्र से जूड़े सरीर की मरदाना संभावना फलित होती है तब व्यक्ति अस्तित्व पर प्रहार करने वाले कार्य करता है और उस कार्य से होने वाली तकलिपे बुगतता है अगर अब इस सारे चीजों को समझे तो हम ये कह सकते हैं कि अगर व्यक्ति स्विकार भाव वाला है तो स्विकार करने का मतलब होता है कि कुछ भी हो रहा है जैसे उसके मन में वासना उठ रही है किसी स्त्री के साथ संभोग करने की तो वो सोचता है कि हमें कर लेना चाहिए अगर वो कर लेता है तो उससे कुछ problem create होते हैं वो problem को सहन करना पड़ेगा उसी तरह से अगर पिंगला नाड़ी वाला व्यक्ति है यानि कि प्रहार करने वाला उसके मन में वासना जग रही है तो वो ये सोचने वाला है कि ये वासना क्यों जग रही है और मुझे वासना नहीं जगानी वो वासना को मिठाने के लिए कुछ कारिय करेगा तो वो कारिय करने से भी उसकी कुछ अच्छे या बुरे परिणाम होंगे तो वो भी उसे भुगतने पड़ेंगे अब अगर हम आगे देखें तो कि जब व्यक्ति स्विकार या प्रहार दोनों कामों को समझ कर छोड़ता है या कारियम से होने वाली तकलिफों में साक्सी भाव रखता है तो उर्जा कुंडलीनी सक्ति के रूप में सुसुमना से उपर उठ रही है या उसका रुपांतरन हो गया ऐसा कहा जाता है तो बहुत टैम आपने सुना होगा कि कुंडलीनी सक्ति जगरुत हुई वैसा कहा जाता है तो वो कब कहा जाता है जबकि एक व्यक्ति समझ के द्वारा दोनों कामों को छोड़ देता है, स्विकार भाव वाले कामों को भी और प्रहार वाले कामों को भी वो छोड़ देता है या उसमें साक्सी भाव रखता है, तब उसका रूपांतरन हुआ ऐसा कहा जाता है चक्रों को सुसुमना से उर्जा मिल रही है तो उस चक्र से जुड़े सरीर की स्त्रेण और मर्दाना दोनों संभावनाओं को व्यक्ति समझता है और साक्सी भाव से आगे बढ़ता है जिस सरीर के स्त्रेण और मर्दाना दोनों सुभाव के कारिय और उससे होने वाली तकलीफों को अनुभव से समझ लिया जाता है तो कुंडली नहीं सकती या उरजा उस चक्र को पार कर गई, उरजा का रुपांद्रन हो गया ऐसा कहा जाता है एक चक्र को पार करने में कई जनम भी लग सकते हैं और एक जनम में कई चक्र भी पार किये जा सकते हैं तो जैसे हमने देखा कि हर एक बार हम इस पृत्वी के उपर जनम लेते हैं तो कुछ कारिया करते हैं कुछ अनुभव लेते हैं अगर उस अनुभव में समझ रखकर उसको छोड़ देते हैं या उसका स्विकार कर लेते हैं तब उस चक्र को हमने पार कर लिया ऐसा कहा जाता है तो एक ही जीवन में बहुत सारे अनुभव करके बहुत सारे चक्र भी हम पार कर सकते हैं या एक एक करके भी चक्र को पार कर सक नए जनम में हमें वो दो-तीन चक्रों में या उसकी अनुभूती हमें वापिस लेने की जरूरत नहीं है, वो चक्र उल्रेडी हमने पाथ कर लिया है इसके लिए उसके बाद के चक्रों से हम दूसरे नए जनम में शुरुआत करते हैं मैंने यहाँ पे सिर्फ समझने के लिए भौतिक सरीर के बाहर अलग-अलग रंग से सरीर बता है पर पहले पांस सरीर का कद भौतिक सरीर के जीतना ही होता है छटवा सरीर होता है वो विश्व के कद का होता है कि हमें पूरे विश्व का गनान हो जाता है जैसे हमारे सरीर के अंदर जू भी कुछ होता है हमें उसकी समझ रहती है उसके हमें पता चलता है उसी तरह से पूरे विश्व में जो हो रहा है उसका पता जब हमें चलने लगता है तो हम छटवा सरीर मिला ऐसा कहते है उसी तरह से सातवा सरीर जो है वो अनन्ध होता है उसको अनन्ध इसलिए बताया है क्योंकि वो कोई एक सरीर नहीं पर अनन्ध हो जाता है तब सारे सरीर छूट जाते हैं और परम उर्जा में हम लोग वापिस मिल जाते हैं इसके लिए वो अनन्द हो जाता है अगर भवतिक सरीर पुरुस का हो तो दूसरा सरीर स्त्रेंड तीसरा सरीर फिर से पुरुस और चोथा सरीर स्त्रेंड होता है अगर भवतिक सरीर स्त्री का हो तो दूसरा सरीर मरदाना तीसरा सरीर फिर से स्त्रेंड और चोथा सरीर मरदाना होता है तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया है कि अगर हमारा भाव सरीर पुरुसका है तो हमारा भाव सरीर जो है उसके बाद का दूसरा सरीर है वो स्ट्रेंड होता है यानि कि स्विकार भाव वाला होता है उसी तरह से अगर हमारा भौतिक सरीर स्विकार भावाला या सेंड सरीर है तो हमारा जो भाव सरीर होता है वो पुरुस का होता है ऐसे पहले चार सरीरों में अल्टरनेटिव होते हैं इसलिए इडा और पिंगला नाड़ी को लिप्टा हुआ बताते हैं पहले चार सरीर में मैं पुरुस या स्त्री हूँ ऐसा बोध रहता है पांचवे और छटे सरीर में पुरुस या स्त्री का बोध मिट जाता है और सिर्फ मैं हूँ का बोध ही रहता है पांचवे और छटे स अगर आपका बहुतिक शरीर पुरुस का है तो सभी चक्रों पर ध्यान करें इसको अगर हम समझे, तो हमें यह याद रखना है कि हमारा सरीर जो है स्ट्री का है या पुरुस का है, मगर जो चित है, वो स्ट्रैन्ड चित है, तब हम सारे चक्रों में ज़्यादा ध्यान कर सकते हो, और यह चक्रों को पार करना बहुत आसान हो जाता है, उसका मठलब यह नहीं कि पुरुष चित हो और पुरुष का सरीर हो या स्त्री चित हो और स्त्री का सरीर हो तो ये चक्र को पार नहीं कर सकते ऐसा नहीं है पर उसमें कठीनाया जादा आती है जबकि एक पुरुष चरीर हो और उसका चित पुरुष चित हो तब चक्र को पार करना आसान हो जा जो साथ चक्रों के बारे में हम देख रहे हैं उसके अंदर पहला चक्र जो है वो है मुलाधार चक्र और उसके साथ जुड़ा भौतिक सरीर होता है मुलाधार चक्र और भौतिक सरीर की प्राकृतिक संभावना काम और खाने की वासना है जब व्यक्ति स्ट्रेंड चित वाला होता है तो उर्जा इडा नाडी से बैती है यानि व्यक्ति प्राकृतिक संभावनाओं को स्विकार कर के काम और खाने की वासना में ज्यादा से ज् उतरता जाता है और अगर व्यक्ति मरदाना चित वाला है तो उर्जा पिंगला नाडी से बहती है यानि व्यक्ति प्राकुरुदिक संभावनाओं के खिलाब जाता है यानि काम वासना का दमन करने लगता है तो अगर हम इस चीज को समझे मुलाधार चक्र के अनुभव के बा अगर इडानाडी वाड़े लोग हैं यानि कि स्विकार करने वाले तो वो ज्यादा से ज्यादा वासना में उतरते जाना चाहते हैं यानि कि कोई सुन्दर यूती को देखा या सुन्दर यूवक को देखा तब मन में वासना पैदा होती है उस वासना को पूरा करना चाहते है तो हम वासना की और खिंचते जाते हैं उसी दरह से खाने के बारे में भी है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सिर्फ खाने के लिए जिन्दा रहते हैं खाना ही उनका सबसे भत्वपूर्ण बात बन जाती है तो अगर हम इडा नाडी से चलने वाले लोग हैं तो खाने में और काम में ज़्यादा से ज़्यादा रस लेने वाले बन जाते हैं जबकि अगर हम पिंगला नाडी वाले हैं तो हम उससे विरुध में चले जाते हैं यानि कि उसका दमन करने पे चले जाते हैं कि जैसे वासना है तो वासना को बिल्कुल नहीं करना है और पूरा भ्रह्मचरियर पालन करना है उसके पकस में हम आजाते हैं और जैसे खाना है तो खाने में भी हम ये करने पर आजा सकते हैं कि हम उपवासी करेंगे जैसे बहुत लोगों को आपने देखा होगा कि बहुत बहुत सारे उपास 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 ही करते जाते हैं हमारे समाज के अंदर ऐसी कई चीज़े हैं जिनको अच्छा माना गया है और उसकी वज़े से हमें ऐसा लगता है कि यह अच्छी बात है पर यह पिंगला नाड़ी की बात होती है उसके लिए हमें यह याद रखना चीए इसलिए कहा गया है कि दमन जो है मुलाधार चक्र में सबसे बड़ी बाता है हम कभी भी दमन न करें क्यों क्यों कि हमें लगता है कि हम अच्छी बात कर रहे हैं पर वो जो हमारे परम आत्मा से हमारा जो मिलन है उसमें वो रुकावट बन जाती है। ना काम और खाने की वासना में ज़्यादा से ज़्यादा उतर कर ना उसका दमन करके वरण उसको पूरी तरह से समझ कर जागरूख होकर इस चक्र की उर्जा का रुपांतरन किया जा सकता है। एक प्रह्मचरिय और उप्वास वग़रे मैं बहुत जाधा करना चाते हैं। अगर कभी हमें सेक्स करने की जरूद पड़ी तो वो भी हम कर सकते हैं, कभी हमें खाने की जरूद पड़ी तो हम खाना भी खा सकते हैं। और कभी हमें उपास करने की या भ्रह्मचरिय पालन करने की जरूरत पड़ी तो वो भी हम कर सकते हैं इसका हम उधारन देखें तो जैसे एक व्यक्ति ऐसा सोचता है कि मैं तीन दिन उपास करूँगा दो दिन वो उपास करता है और एक तिन ऐसा कुछ हो जाता है तबकि उसके उपास तोड़ना पड़ता है, बंद करना पड़ता है, तब वो बहुत व्यथित नहीं हो जाएगा, कि ये मेरे साथ क्या हुआ, पर वो समझेगा कि समय की जरूरत है, उसकी वज़े से मैं ये तिसर आता है। वो आपके सरीर के अंदर ही आप जान सकते हैं, इसके लिए आप जब ज्यान में बैठें, तो अपने सरीर को अंदर से देखने की कोशिस करें, दूसरा चक्र है, वो स्वाधिस्टान चक्र है, और उसके साथ जुड़ा भाव सरीर होता है, भौतिक सरीर के मर जाने पर भी यह सरीर 13 दिन तक जीवित रहता है, यह सरीर में सारी बीमारी लगती है, यानि हम ज़्यादा तर अपने भाव से बीमारी पकड़ते हैं, स्वाधिस्टान चक्र और भाव सरीर की प्राकृतिक संभावना भावना पैदा करने की है, प्रेम और भावना के सपने इसी सरीर में पैदा होते हैं अगर यह सरीर तनाव में है तो बुरे सपने आते हैं अगर इतनी चीजों को हम समझे तो जैसे हमने कहा कि स्वाधिस्टान चक्र भाव सरीर पैदा करता है भाव पैदा करता है गक्ति किसी के प्रती प्यार दिखा सकता है किसी के प्रती गुणा दिखा सकता है ये भी कर सकता है जैसे हमने आगे की स्लाइड में देखा पहले भाग में देखा कि दूसरों की जो तकलीफे हवा में घुम रही है वो बिमारियों को भी हम अपने भाव स पकड़ ले सकते हैं तो यह मैंने पहले वीडियो में भी बताया है कि कैसे हम दूसरों की छोड़ी हुई अनुभूती है वो हम पकड़ लेते हैं तो उससे हम बिमारियां पकड़ लेते हैं यह हमें यहां से देखाई लेता है और अगर यह सरीर तनाव में होता है तब हमें ब जब व्यक्ति स्त्रेंड चित वाला होता है तो भई, गुणा, क्रोध और हिंसा जैसी भवना पैदा करता है और अगर व्यक्ति मर्दाना चित वाला है तो भई को दबाकर व्यर्थ की बहादूरी, हिंसा को दबाकर अहिंसा दिखाने की कोशिस करता है जब समझ के द्वारा जागरुख होकर इस चक्र की उर्जा का रुपांधरन किया जाता है तो भई, गुरुणा, क्रोध, हिंसा की जगह पर अभई, प्रेम, करुणा, मैत्री जैसे भावनाएं फलित होती है इस चीज़ को अगर हम समझे तो हम ये देख सकते हैं कि अगर व्यक्ति स्ट्रेंचित वाला है तो वो भई, गुरुणा वगिरा पैदा करता है यानि कि इतना भईवीत हो जाता है कि वो कुछ भी काम नहीं करता अपने घर के कौने में बैठा रहता है कि मैं ये करूँगा त कई लोग ऐसे होते हैं कि जो दो पहाड़ों के बीच में भी एक रस्ती बांद के चलने लगते हैं या कुछ ऐसे काम करने लगते हैं जो कि सामान्य लोगों को बहुत बहादूरी भरा लगता है पर हमें ये याद रखना है कि ना भई से घर पे बैठते हैं से ना बहादू दिखा कर इस तरह के काम करने से हमें फाइदा होगा, दोनों कामों से में फाइदा नहीं होगा, यानि कि जो परम आत्मा को जानने की बात है, उसमें ये दोनों चीज़े हमें काम में नहीं आएगी, हमें समझ के द्वारा इस दोनों को कामों को छोड़ेंगे, तब हमारे में अभय प्रेम करूना जैसी जो भावना है वो पैदा होगी इस चक्र को पार करने के लिए जागरूपता के साथ मंत्र योग काम में आता है जब आपको कुरोध आ रहा हो या भय लग रहा हो तो आप मंत्र बोल कर उसे मिटा सकते हैं तीसरा चक्र मनीपूर चक्र है और उसके साथ जुड़ा सुक्सम सरीर होता है मनीपूर चक्र और सुक्सम सरीर की प्राकृतिक संभावना संदे और विचार पैदा करने की है पिछले जन्मों में आपने जो इच्छा की हो वह सब ये सरीर में संबंधित रहता है जब व्यक्ति स्त्रेन चित वाला होता है तो संदे और विचार में घुट कर रह जाता है या उससे मिलने वाले फाइदे में उतरता ही चला जाता है और अगर व्यक्ति मर्दाना चित वाला हो तो संदे को दमन करके विश्वास है ऐसा दिखावा करता है अगर इसको हम समझे तो जैसे हमने पहले भाग में भी देखा कि पिछले जन्मों में हमने जो अनुभव किये हैं वो भी हमारे सरीर में आके बैठता है तो इस जनम में जो हम इच्छा कर रहे हैं और जो पिछले जनमों में इच्छा की है वो सब बातों का जो प्रॉब्लेम है वो इस सरीर के अंदर संबंधित रहता है अगर व्यक्ति स्ट्रेंच इत वाला है तो वो संदे और विचार करने लगता है कुछ भी काम करने से पहले वो बहुत सारे विचार करने लगता है संदे करने लगता है कि अगर मुझे यहां से यहां जाना है तो मुझे यह यह तकलिफ हो सकती है अगर ऐसा होगा तो मैं क्या करूँगा अगर वैसा होगा तो मैं क्या करूँगा ऐसे बहुत सारे प्रश्नकी वज़े से वो कुछ काम करी नहीं सकता वो बैठे ही रहता है उसी तरह से जो पिंगला नाडी वाले लोग है वो व्यर्थ का विश्वास दिखाते हैं यानि कि कुछ ऐसे काम करते हैं कि जिसमें कुछ भी सोचते नहीं तुरंथी वो काम कर देते हैं कि भगवान पर भरुसा है करके तुरंथी काम कर देते हैं वो दिखाता है कि वो पिंगला नाडी वाले व्यक्ति है जब समझ के द्वारा जागरुक होकर इस चक्र की उर्जा का रुपांतरन किया जाता है तो संदे, स्रद्धा और वीचार जागरुकता या विवेक बन जाता है इस चक्र को पार करने के लिए जागरुकता के साथ भक्ती योग काम में आता है भई की वज़ा से प्राथना पूजा कर्मकान करने वाला व्यक्ति अगर इस चक्र पर ध्यान करे तो वह गलत धर्मों को छोड़कर सच्ची स्रद्धा में सापित हो सकता है तो जैसे हमने कहा कि स्रेनचीत वाला है तो वो संदे करने लगता है और पिंगला नाडी वाला है तो वो व्यर्थ का विश्वास दिखाने लगता है और जो संदे करने वाला व्यक्ति होता है वो ये सोचता है कि हम प्रातना पूजा कर्मकार्ण करेंगे तो हमें फाइदा होगा और उसी तरह से वर्थ का विस्वास करने वाला भी ये सोचेगा कि हमें विस्वास हम प्रातना करवा लेते हैं कर्मकार्ण कुछ करवा लेते हैं ये सचीस रद्धा नहीं हुई बढ़ सचीस रद्धा पैदा करने के लिए हमें दोनों कामों को समझना चाहिए हमें भक्ती योग को समझना पड़ेगा और भक्ती योग हमें आच्रण में लाना पड़ेगा चोथा चक्र अनाहत है और उससे जुड़ा मनस्षरीर होता है अनाहत चक्र और मनस्षरीर की प्राकुरतिक संभावना कलपना और सपन पैदा करने की है पिछले जन्मों की इच्छा और इस जन्मों की इच्छा यह सरीर में संगर्स में आती है जब व्यक्ति स्त्रेंड चित वाला होता है तो सम्मोहन, टैलीपथी, अश्टरल प्रोजेक्शन, कुंडलेनी जागरन वगर्य करता है और अगर व्यक्ति मर्दाना चित वाला है, तो खुद को दोके में डालकर मिध्या सपना पैदा कर सकता है कि उसने astral projection किया या उसकी कुंडलीनी जागरूत हो गई अगर इसको हम समझे तो हमें ये देख सकते हैं कि अनाहज चक्र का काम ये है कि वो मन को develop करता है, मनस सरीर को develop करता है, तब व्यक्तिक कल्पना और सपन पैदा करता है जैसे कि अलग-अलग प्रकार की वो इच्छाय करता है सम्मोहन टैली पती वगेरे करता है बहुत सारे लोग इन सब को अगना चक्र की बात समझते हैं, बट वो अगना चक्र की बात नहीं है, जब अनाहज सरीर में हम आते हैं, तब ये कल्पना सम्मोहन टैली पती वगेरे डेवलप होता है और जो पिंगला नाडी वाले लोग है सोचने लगते हैं कि हमारी तीसरी आँखे वो खुल गई या तो हमारी कुंडली निजागरूग हो गई ऐसे वो दोके में रह सकते हैं यह चक्रे में बहुत खत्रे है व्यक्ति कल्पना में स्वर्ग का आनन या नर्ग का दुख भुगता ही रह सकता है जैसे कि कल्पना करता है कि मैंने पिछले जन्मों में पाप किये होंगे या सनी की पनोती है इसलिए मैं गरीब हूँ स्वर्ग का आनन्द मिलेगा ये कल्पना करके बहुत कुछ करता ही रह सकता है जब समझ के द्वारा जागरूख होकर इस चक्र की उर्जा का रुपांधरन किया जाता है तो कल्पना संकल्प और स्वप्न विजन यानी सत्य देखना यथार्थ देखना बन जाता है इस चीज को हम समझे तो जैसे हमने देखा कि हम स्ट्रेंड चीत है तो हम टैली पती, कुंडली नी जागरन या ऐसे कल्पना करना सुरू कर देते हैं और उस कल्पना से हमें काफी फाइदे भी होते हैं, काफी चीज़े हम कर सकते हैं बट वो परम आत्मा को पाने का रास्ता नहीं हैं उसी तरह से अगर हम पिंगला नाडी वारे हैं तो हम मिथ्या बाते बता सकते हैं हमारी कुंडली नी जागरूत हो गई या हमाए जो थर्ड आई है वो मिल गई बगेरा बगेरा हम बता सकते हैं जब हम उसको जागरूख होके सुसुम्न नाडी से समझ के द्वार या ध्यान काम में आता है इस वीडियो के साथ में मैंने अलग-अलग ध्यान भी बताया है वो ध्यान अगर आप करते हैं इस चक्र को पारकन में बहुत फाइदा मिलता है पांचवा चक्र विसुद्धी है और उसके साथ जुड़ा आत्मिक सरीर होता है चोथे चक्र में मन की बहुत सक्तिया मिलती है इसलिए व्यक्ति का मैं बहुत मजबूत हो जाता है अगर यह मिध्या कलपना से आगे बढ़ रहा है तो पांचवे चक्र को गलत तरीके से उर्जा मिल जाती है और तब वह संपती, सत्ता और राजनिती से अपने गलत मैं की पूर्ती करने लगता है इसलिए लाखों लोगों को मरवा भी सकता है चोथे चक्र तक के सारे चक्र सही तरीके से उर्जा को रुपाधन करके पार किये गए है तो व्यक्ति को अपने होने का या सही मैं का बोध होता है अगर इस शीच को हम समझे तो जैसे हमने देखा कि चोथे चक्र में हमें बहुत सारी कल्पनाएं मिलती है और वो कल्पनाओं से हम बहुत सारी चीजे कर सकते जैसे तैली पती है या समोहन है कुंडलीनी जागरने ऐसी सारी सकतियां अगर हम में जागरूत होती है या हम ऐसी सकती जागरूत हो गई है ऐसा मित्या अनुभवी कर रहे हैं तब हम गलत में में पढ़ जाते हैं इसके लिए ये सबी चीजों को छोड़ना पड़ता है, तो इसके लिए चार चकरों को अगर हमने सही तरीके से समझ करके प्रुपांतरन किया है, तब यहां पर हमें पता चलता है कि सही मैं क्या हूँ, मैं ये सरीर नहीं हूँ या वो परम उर्जा हूँ जिससे मेरा सरीर बना हुआ है, और हमें ये जानना यहां होता है कि जो बीच में जीवात्मा जगत हमारे पर आ गया था, जो जीव बीच में आ गया है, वो मैं नहीं ह वैसा हमें यहाँ पर पता चलता है तब त्री पुरुस के सारे द्वैट मिट जाते हैं और सरीर और मैं अलग हूँ ऐसा पूर्ण बोध होता है अगर इसको देखे कि जैसे हमने पहले देखा कि पहले चार सरीरों में स्री या पुरुस रहता है बट पांचवे सरीर में मैं स्री हूँ या पुरुस हूँ ऐसा भाव नहीं रहता क्योंकि यहां से हमारे जो परम आत्मा की अनुभूती है वो सुरू होती है उसकी वज़ा से हमें यहां पी यह जानना होता है कि ना मैं सरीर हूँ ना मैं जीव हूँ पर मैं वो आत्मा हूँ, वो समझना होता है, तब स्त्री पुरुष नहीं रहते हैं, ये चक्रपे काम कर रहे हैं लोगों में, अक्सर ये देखा गया है कि उनका सरीर पुरुष का होता है, पर वो स्त्री जैसा वेवार करते हैं, और उनके स्त्री जैसे स्तन वगेरा भी भी मुझे स्त्री जैसा लगता है और अगर इडा नाड़ी से चलने वाले लोग हैं तो उसमें ये प्रॉब्लेम आती है कि पुरूस होने के बावजूत वो स्त्री के कपड़े पहन कर घुमना सुरू कर देते हैं और स्त्री जैसा वहवार करना सुरू कर देते हैं और जो भक परम आत्मा को हमें समझना है परम आत्मा से हमारा मिलन करना है वो परम आत्मा को मिलन करने में ये एक बाधा बन जाता है तब सोते वक्त सिर्फ सरीर सोता है पर मैं जागरुत रहता है इस चक्र पे जो लोग काम कर रहे हैं वो जब सोते हैं तो उनको ऐसी ध्यान में अनुब पूरा सरीर शूरा है पर वो खुद जागरूत रहते हैं और वो खुद सारों चीजे देख सकते हैं चोथे चक्र को पार करने के बाद ध्यान में सिर्फ दो भवों के बीच देखते रहने से पांचवे में प्रवेस हो सकता है तो पांचवे सरीर में प्रवेस करने के लिए हम चोथा चक्र अगर एक बार पार कर लें उसके बाद ध्यान करते हमें हमारे दो भवों के बीच में हम देखते रहें तब भी इस चक्र में प्रवेस या उसके अनुभूती यानि के सरीर में प्रवेस आसान हो जाता है सरी तरीके से कुंडलीनी जागरूप ना हुई हो और कोई दो भावों के बीच में देखते रहने का प्रोयक करता है तो स्रिजोफेनिया एक प्रकार का पागलपन होने का डर है बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि दो भावों के बीच में आगना चक्र है और आगना चक्र को डेवलप करने से हमें बहुत फाइदा हो जाएगा इसके लिए वो नीचे के जितने भी चक्र है उसकी परवा किये बिना सीधे आगना चक्र है उसके उपर ध्यान करना सुरू कर देते हैं अगर ऐसा करते हैं तो सीजोफेनिया होने का यानि कि स्प्लिट्स पर्सनालिटी हो जाने का दर रहता है तो वैसा ना हो इसके लिए हमें मुलाधार चक्र से एक एक चक्र करके काम करना सुरू करना चाहिए पांचवे सरी में प्रवेश से बहुत आनन मिलता है इसलिए सरीर को पार करना बहुत मुस्किल है जैसे हमने कहा कि यहां पे त्री और पुरुस का भाव भी मीड़ जाता है और सही मैं या मैं क्या हूँ मैं आत्मा हूँ ऐसा एक अनुभुती पैदा होती है और इसकी वज़ा से आनन मिलता है और यह अनुभुती की वज़ा से इस सरीर को पार करना मुस्किल हो जाता है चटा चक्र आग्ना चक्र है और उससे जुड़ा ब्रम्ब सरीर होता है पांचवे सरीर को पार कर लेने पर आत्मा को भौतिक सरीर की जरूरत नहीं रहती वह आत्मिक सरीर जिसे हम देव या दानव कहते हैं उसमें हजारों वर जीवित रह सकता है तो जैसे हमने पहले भाग के वीडियो में देखा कि हमारे पास एक जीवात्मा पुरा जगत है वह आत्मिक जगत के अंदर हमारा जो जीव है वह बहुत सालों तक जीवित रह सकता है तो जो लोग पाचवे चक्र को पार कर जाते हैं और छटे चक्र पर काम कर रहे हैं और उसका सरीर छूट जाता है तो वह आत्मिक सरीर में जीवित रह सकते हैं और आत्मिक सरीर में भी उनकी अनुभूती चालू रहती है अगना चक्रपे काम कर रहे हैं ऐसे बहुत सारे लोग जिवात्मा जगत में काम कर रहे हैं जिसको सास्तर में देव कहा गया या दानव कहा गया है जो लोग मनुष्य जाती के लिए या पृत्वी पे रहने वाले लोगों के लिए काम की चीज करते हैं उसे हम देव कहते हैं जो लोग विनास की और काम करते हैं उसको हम दानाव कहते हैं पर जैसे हमने पहले विभाग में देखा कि ये परम उर्जा है उसी के अंदर विनास क जिसको हम सीव कहते हैं, वो भी सामिल है, मैं हूँ कि बोध को पकड़ कर न रखे, तो अपने आप छटे सरीर में प्रवेस होता है, तब मैं सब के साथ एक हूँ, मैं ब्रह्म हूँ, अहम ब्रह्मास्मी का बोध होता है, तो जैसे हमने कहा कि पांचवे सरीर के बाद व्यक्त आत्मिक सरीर में चला जाता है, और आत्मिक सरीर में वो जान पाता है, कि ये पूरे विश्व में क्या है, तब उसे ये बोध होता है, कि मैं ब्रह्म हूँ या, मैं इस सभी को बनाने वाला सर्वशक्तिमान हूँ, ऐसा उसे लगने लगता है, चटे सरीर को प्राप्त करने वाले लोगों ने वेज जैसे सास्त्र लिक है, तो जब ये छटे सरीर वाले लोग आत्मिक जगत को छोड़के वापिस पृत्वी पे भोतिक सरीर लेते हैं तब उनके पास वो सारा ग्यान होता है, जो उन्होंने जिवात्मा जगत में लिया है और इसीलिए वो पूरे विश्वकी बातें वेज जैसे सास्त्रों में या अईरवेज जैसे सास्त्र या जोतिश सास्त्र वगेरे जो सास्त्र है, वो लोग लेख सकते हैं इसलिए हमें याद रखना है कि जिनकी थर्ड आई या आगना चक्र सुरू हो गया है, वो ऐसे लोग नहीं होते हैं, जो कि हर एक जगा पे अपनी एडवेटाइस करते रहें, कि मेरा आगना चक्र खुल गया है, और मुझे ये करना आता है, या मुझे कंडली नी चगरूत करना आता है, ये सब बोलने वाले लोग वो नहीं होते, बड़कि वो पूरे विश्व को समझने वाले लोग होते हैं, और बहुत ग्यानी लोग होते हैं, और बहुत कम लोग ऐसे पुर्थवी के उपर आते हैं, जो कि सिर्फ सात्वे सरीर में जाने के लिए आये होते हैं, सात्मे सरीर या निर्वान पाने के लिए उसे वापिस भहतिक सरीर में आना पड़ता है तो जैसे हमने कहा कि वो आत्मिक सरीर में हजारों साल जीवित रह सकते हैं चक्रों का और जीवात्मा का जगत छोड़के ये जानना है कि सत्य क्या है या जो परम आत्मा है परम उर्जा है वो क्या है तब उसे वापिस सात्मा सरीर लेना पड़ता है और वो सात्मा सरीर को जब पार करता है तभी उसको निर्वार प्राप्त होता है अगर आपका भौतिक सरीर स्तरीका है तो आगना चक्र पर ज्यादा ध्यान न करे पर एक से चार चक्रों पर ज्यादा ध्यान करे अगर आपका भौतिक सरीर तरीका है या पुरुसका है पर अगर आपका चित पुरुसका है तो आग्या चक के ध्यान में समर्पन का भ्याव करना अतियावस्यक है जैसे हमने आगे देखा ऐसे कि हमारा भौतिक सरीर तरीका या पुरुसका कोई भी हो मगर हमारा चित अगर पुरुसका है तो पुरुस चित वाले लोगों को आग्या चक्र पे ध्यान करना चाहिए बट उसमें हमें याद रखना चाहिए कि हमारा भाव समर्पन का होना चाहि तो वो इस प्रकृति को पर प्रहार करने वाला बन जाता है तब वो दानव की और चला जाता है और इसके लिए पुरुश्चित वालों को बहुत ध्यान में रखना चाहिए कि जब भी वो ध्यान करते हैं वो तब वो समरपन का भाव रखे सात्वा चक्र सहस्त्रार है और उससे जुड़ा निर्वान सरीर होता है छटे चक्र में मैं ब्रह्म हूं का बोध होने पर मैं को पकड़ कर न रखे तो अपने आप सात्वे सरीर में प्रवेस होता है बहुतिक सरीर में नकार अत्मक मन हो यानि कुछ भी पाने का खयाल ना हो निर्वान पाने का ख्याल भी ना हो, तो सात्वी सरीर में प्रवेस आसान हो जाता है, अगर इतनी बातों को हम समझे, छटा सरीर जिनको मिल जाता है, वो आत्मिक सरीर में जीवित रह सकता है, और वो अगर आत्मिक सरीर में जीवित रहता है, तो उसे मैं ब्रह्म हूं का बो और ऐसे ही लोग जीवात्मा जगत में रहकर हमारी मदद भी कर रहे हैं और बहुत सारी बाते कर रहे हैं जो कि पृत्वी पे आज चमतकार के रूप में हो रही हैं। क्यों कि अगर उनको कुछ करने का ख्याल है अगर इस पृत्वी के ऊपर जो लोग रहते हैं उनको मदद करने की भी अगर भावना है और कुछ ऐसा कर जाने की भावना है कि मैं विश्व को ठीक कर दूँ ऐसी कुछ भावना है तब वो निर्वान नहीं पा सकते क्योंकि वो जो इच्छा है वो वहाँ पे बाधा बन जाती है सात्वा चक्र पार करके सात्वी सरी में प्रवेश से पहले बहुत घपराट होती है छटा चक्र पार किया हुआ व्यक्ति भी भहुतिक सरीर में आता है और अगर उसको सात्वा चक्र पार करना है तो बहुत घपराट होती क्यों कि तब अनस्तित्व को जाना जाता है और चेतना वापिस अनस्तित्व हो जाती है उसका जो जीवात्मा जगत में जो जीव है वो जीव पूरी तरह से नश्ट हो जाता है वहां से निकल जाता है और जब जीव यानि कि सारा उसका अनुभव है सारा मन है वो उसे मिटान होता है इसके लिए ये बहुत कठिन है सात्वा सरी यानि अंदी मृत्यू उसको पता चल जाता है कि अब मेरा जो जीव है उसका अंदी मृत्यू हो जाएगा और अंदी मृत्यू जब होता है तब उसे पता चलता है कि वो परम उर्जा से ही मेरा सरीर बना हुआ है वो उसे अ वहभाव यानि नाड़ी, चक्र और उससे मिलने वाली अनुभती यानि सरीर को समझना जरूरी है जैसे एक बच्चा पैदा होता है उसके पैर होते हैं पर वह अभी चल नहीं सकता 12-15 महिने के बाद बच्चा चल सकता है पर अभी बहुत दूर तक दौर नहीं सकता 15-20 साल का युवा बहुत दूर तक दौर सकता है पर विश्वर रेकोर्ड बनाने के लिए बहुत अभ्यास करना पड़ता है उसी तरह से जन्मा के साथ मनुष्य से में चक्र होते हैं पर वो पूरी तरह से काम नहीं करते चक्रों से पूरा काम लेने के लिए उस पर उर्जा ले जाना जरूरी है और उर्जा ले जाने के लिए चक्रों पर ध्यान देना बहुत जरूरी है चक्रों पर ध्यान ले जाने के लिए मैंने साथ वीडियो बनाए है इसमें हमने जो meditation किया है वह बहुत जरूरी है अगर आप कुछ नहीं करेंगे तो चक्रों का कोई भी ऐसास या फाइदा आपको नहीं मिलेगा हम जैसे जीते आए हैं वैसे ही अगर जीते रहते हैं तो हमें ये चक्रों का कोई भी फाइदा नहीं मिलता या उससे होने वाली जो तकलीपे हैं वो तकलीपे हम भुगते ही रहते हैं पर हमें इसमें से छुटना है हमें ये जानना है कि परम सक्ति क्या है परम उर्जा क्या है तब हमें इस चक्रों पे ध्यान ले जाना पड़ेगा और इस चक्रों पे ध्यान ले जाने के लिए मैंने अलग-अलग साथ meditation बताएं हैं अलग-अलग चक्र के और एक सभी का combine meditation भी बनाया है सारे meditation की जो link है वो मेरे YouTube चैनल मफ़त सीखो के वीडियो के नीचे आपको उसकी सारी link मिल जाएगी और वो link से आप वो meditation कर सकते हैं पहले मुलाधा चक्र से लेकर छटे आगना चक्र तक व्यक्ति अगर अस्तित्व के स्विकार भाव यानि मेरे जीवन के लिए जो जरूरी है वो करना चाहे उसके लिए किसी को मानना ही पड़े ये भाव वाला है तो एक प्रकार के कारिय होते हैं तो अगर हम इसको समझे तो ये कि हम अगर स्विकार भाव वाले हैं तो मुलाधा चक्र से लेकर जैसे वासना है गुरूना है भई है संदे है कल्पना है गलत में है या दानव इतने सारे कारिय होते रहते हैं ये कारिय से होने वाली तकलिफे भी हमें भुगतते रहना पड़ता है और अगर व्यक्ति अस्तित्व को बदलने वाला यानि सभी अच्छी बातों के साथ मेरा जीवन हमेसा चलता है उसके लिए मैं क्या करूँ ये भव वाला है तो दूसरे प्रकार के कारिय होते हैं जैसे हमने कहा कि पिंगला नाड़ी वाला हो यानि कि इस जीवन को लंबाई देने के लिए या जीवन को ज़्यादा चलाने के लिए कुछ कारिय करने वाला अस्तित्व पे प्रहार करने वाला है तब व्यक्ति दमन करने लगता है व्यर्थ की बादुरी बताने लगता है विश्वास गर्द का बताता है मिथ्या सपने बनाता है या पूरे विश्व के लिए अच्छा काम करके जीवों को बचाने का काम करके वो देव का काम कर सकता है पर ये सभी कार्य में भी उसे कुछ न कुछ तकलीफे आती रहेगी ये कार्य की तकलीफे उसे भुगते रहना पड़ेगा अगर वो ये कारिय की तकलिफे नहीं भुगतना चाहता अगर वो ये जानना चाहता है कि ये परम उर्जा या परम आत्मा क्या है तो ये दोनों को उसे छोड़ना पड़ेगा हमारी यानि समाज की नजर में ये काम सही या गलत हो सकते हैं क्योंकि हम सिर्फ मानव जाती को ध्यान में रखकर सोचते हैं पर पूरे विस्वर के संदर्ब में ये सिर्फ एक कारिया है अगर इसको हम समझे आगना चक्रप आते हैं तो हमें देव या दानव इसमें हमें ये लगता है कि देव जो काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छे हैं और दानव जो काम कर रहे हैं वो गलत है क्यों हम ऐसा सोचते हैं क्योंकि हम हमारी नजरे से हम हमारे जो समाज है उसकी नजरे से सोचते हैं हमारा जीवन टिकाने के लिए हम जो अच्छे काम करते हैं उसे हम देव कहते हैं और इस पृत्वी के उपर जो विनास के काम करते हैं उसे हम दानव कहते हैं पर जैसे हमने पहले वीडियो में देखा कि इस पूरी पृत्वी को चलाने वाली जो उर्जा है उसको सास्त्र में तीन मिलके एक देव के नाम से गिना गया है और वो है ब्रह्मा, विश्नु और सिव यहाँ पे सिव का भी समावेस हुआ एक जो की विनास करने वाला भगवान हमने माना है सास्त्रों में उनको भी भगवान माना गया है क्योंकि पूरे विश्व के अंदर ये जो एनर्जी में से प्रदार्थ बनना और प्रदार्थ में से वापिस एनर्जी बन जाना उस पूरे प्रोसेस के अंदर ये तीनों चीजें काम में आती है दोनों में से कोई भी काम करने से या ना करने से फाइदा होगा ऐसा नहीं वरन दोनों कामों को समझ कर उसमें साकसी भाव रखने से अनुभव मिलता है और अनुभव से कार्य करने की इच्छा छुड़ जाएगी तब चक्र की उर्जा का रुपांतरित हो जाता है और आनंद पैदा होता है जब कोई भी चक्र के कार्य को करने की इच्छा नहीं रहती यानि सारे चक्र रुपांतरित हो जाते हैं तब सुन्य हो जाता है तो जैसे मैंने कहा कि ये सारे चक्रों में ना स्विकार भाव वाले, ना प्रहार भाव वाले, ना स्ट्रेंड, ना मरदाना, सभी कारियों को हम समझ के द्वारा छोड़ते जाते हैं, तब हमारे अंदर एक सुन्य पैदा होता है, सारी चीजों को छोड़ने का एक भाव कर रहा है तो यह सारी बाते आपको समझ में आ जाएगी पर हमें याद रखना है कि हमें अनुभव से यह चक्र पार करने हैं कि ऐसे विडियो देखकर आपको यह सारी समझ आ जाएगी कि ऐसा ऐसा होता है पर यह सिर्फ समझ के बाद दुसरा जो step है वह उसका अनुभव लेन हमारा सहस्तरार चक्र तक हम आते हैं तो हमें सब को सुन्य करने का अनुभव होता है अगर हम उस अनुभव में से पार हो जाते हैं तब ये सही तरीके से हमें सुन्य को पार करके जो परम उर्जा है उसको पाने का मौका मिलता है या हमारा निर्वान हो जाता है तब तक सिर्फ ये हमारी समझ रहती है चक्रों को पार करने वाली उर्जा को जागरुट करने के लिए बहुत सारी ध्यान विदिया हैं उसमें भी जागरुटा रखना बहुत जरूरी है तो कोई भी ध्यान विदिया आप कर रहे हैं अगर वो ध्यान विधी को सिर्फ विधी के रूप में आप कर रहे हैं बिना सोचे समझे कर रहे हैं तो आपको कोई भी फाइदा नहीं मिलेगा बट जब आप वो ध्यान विधी कर रहे हैं तब उसमें आपको जागरुक्ता रखना है जागरूता का मतलब होता है कि आपको ये जानना है ये समझना है कि ये वीधी में क्यों कर रहा हूँ वीधी करने से क्या फाइदा हो रहा है ये जब मैं वीधी कर रहा हूँ तब मेरे सरीर के अंदर क्या फरकाते है मेरे विचारों में क्या फरकाता है मेरे जीव में क्या फरकाता ये सारी बातों पर अगर आप जागरूता रखेंगे तभी आपको फाइदा होगा चक्रों से होने वाले फाइदे या नुकसान अच्छे या बुरे नहीं होते पर हमारा ध्यान चक्रों से मिलने वाले फाइदे या नुकसान पर नहीं पर सत्य क्या है उस पर होना चाहिए उर्जा को साज चक्रों के द्वारा साज सरी में ले जाने की गुरू चावी जागूता से समझना है तो जैसे मैंने कहा कोई भी चक्र जब उस चक्र पर हम काम कर रहे हैं तो उसके स्ट्रेंड संभावना या उसकी मरदाना संभावना अच्छी या बूरी नहीं होती, पर वो दोनों काम करने से हमें कुछ न कुछ फाइदे और कुछ नुकसान होते रहते हैं, उसमें हमें अगर ज़्यादा इंट्रेस है, तो फिर उस चक्र में ही फसके हम रह जाते हैं, इसलिए उस फाइदे या नुकसान पर हमें ध्यान नहीं देना चाहिए, हमें ध्यान इस पर देना चाहिए कि सत्य क्या है, इसलिए कहा गया है कि गुरु चावी जो है वो जागरुक त्या है जागरुक रहना चीए कि हम कौन से चक्रे पे काम कर रहे हैं हमारे अंदर क्या विचार आ रहे हैं और उस चक्र को पार करने के लिए हम क्या कर रहे हैं वो हमें ध्यान रखना है अंत में याद रखना है कि साद्धक के लिए लड़ने भर से सावद रहना है और प्रकृती से तुम्हें जो मिला है उसको समझने की कोसिस करनी है तो ऐसा नहीं है कि अगर कोई चक्रपे हम काम कर रहे हैं उसमें कुछ नुकसान हो रहे हैं अगर काम कर रहे हैं उसमें हमारी वासना जग रही है या दमन करने के पक्स में तबी भी हमें याद रखना है कि हमें लड़ना नहीं है कि ये क्यों हो रहा है मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं जो भी हो रहा है जो चक्रपे आप काम कर रहे हैं आपके अंदर जो भी इच्छाय आ रही हैं जो भी वासनाय आ रही हैं जो भी अच्छा करने की भावना आ रही है वो सभी को हमें समझना है उसे लड़ना नहीं है पर हमें ये समझना है कि हमारे जीव से हमें ये मिला है तो उसको मैं कैसे पार कर सकता हूं ये बातों को आपको ध्यान में रखना है तो आसा रखता हूं कि मेरे इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा और आपको जरूरा होगा